चाट का नाम सुनते ही मुंह में पानी आने लगता है और अगर चाट katori Chaat हो तो बात ही क्या। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लाई हूं आपके लिए katori Chaat, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीका इसे बनाने का। तो इसमें आपको ना आटा गूंथने की ज़रूरत है और ना ही बेलने की ज़रूरत है, झटपट से ये तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। katori Chaat बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल लेंगे, उसमें डालेंगे एक कप मैदा, एक चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर डाल देंगे, एक चम्मच इसमें तेल डाल देंगे। आप कोई भी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसका घोल तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक बैटर बनाएंगे। विस्कर से इसे चलाते जाएंगे जिससे इसमें लम्स ना पड़े। इसका घोल जो तैयार करेंगे ना तो बहुत गाढ़ा होना चाहिए और ना ही पतला। ये देखिए, जब हम इसमें चमचा डालेंगे तो चमचे में इस तरह से घोल लिपट जाना चाहिए। ये देखिए, तभी हमारी कटोरी बनेगी। अब हम इसकी कटोरी बनाएंगे। तो मेरे पास चमचा नहीं था तो मैंने इसलिए कटोरी ली है। आप कोई भी गहरा बड़ा चमचा ले सकते हैं। तो ये देखिए, तेल गर्म होने देंगे और गर्म तेल में मैंने एक कटोरी डाल दी। हल्का सा इसमें ऑयल लग गया तो सारे ऑयल को हम पोंछ देंगे और फिर इस घोल में कटोरी इस तरह से डालेंगे। बस हल्के हाथों से इसे प्रेस करेंगे और तुरंत हम इसे तेल में डाल देंगे। ये देखिए, तेल बिल्कुल गर्म होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। और कटोरी का कलर ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए, कटोरी जब अच्छे से सिक जाती है, ब्राउन कलर इसमें आ जाता है, तब ये अपने आप निकल जाएगी। बस हल्का सा इसमें प्रेस करेंगे और ये देखिए अपने आप निकल गई। और अब हम इसे निकाल लेंगे, ये अच्छे से सिक गई है। ये देखिए, बस इसी तरह से हम सारी कटोरियों को तैयार करेंगे। बहुत ही क्रिस्पी बनती है और बहुत ही मज़ेदार। तो देखिए, देखा आपने कितनी क्रिस्पी बनी है। तो हम कटोरी में भरने के लिए चाट तैयार करेंगे। इसके लिए एक बाउल लेंगे और फिर उसमें डालेंगे एक कप उबले हुए आलू, एक कप उबले हुए चने डाल देंगे, एक कप बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, एक कप डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर, दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे कटी हुई, आधा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे सफ़ेद वाला जो हम खाते हैं, और आधा चम्मच डालेंगे काला नमक, एक चम्मच आमचूर पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, बारीक कटा हुआ इसमें हरा धनिया डाल देंगे। मिला लेंगे इन सब चीज़ों को। आप चाहें तो इसमें स्प्राउट्स, छोले और राजमा भी डाल सकते हैं। तो अब हमारी फिलिंग बिल्कुल तैयार है। अब हम katori Chaat तैयार करेंगे। तो देखिए, मैंने कटोरी लगा दी है। अब हम इसे तैयार करेंगे। तब थोड़ा-थोड़ा करके इसमें हम फिलिंग भरते जाएंगे। कटोरियों में हम पूरी फिलिंग अच्छे से भरेंगे ऊपर तक, तभी इसका खाने का मज़ा आएगा। तो देखिए, सारी कटोरियाँ मैंने ऊपर तक भर दी हैं। अब हम इसमें दही डालेंगे। तो ये चाट वाली दही चटनी की रेसिपी मैंने शेयर की है, मैं इसका लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। तो मैंने अब इसमें दही डाल दी है। अब हम इसमें हरी चटनी डालेंगे, फिर ऊपर से डालेंगे हम इसमें मीठी वाली चटनी। चाट वाली दही, हरी चटनी और मीठी चटनी को डालने के बाद हम इसे सजाएंगे। थोड़ा सा इसको सजाते हैं तो अब देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो ये पतले वाले सेब से इसे ऊपर से गार्निश करेंगे और इसके बाद फिर हम इसे अनार के दाने से सजाएंगे।
तो देख सकते हैं आप, देखने में इतनी अच्छी लग रही है और खाने में कितनी अच्छी लगेगी। और अब हमारी ये katori chaat बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आप जब बनाएं तब तुरंत ही खाएं, क्योंकि इसमें दही चटनी डली है तो ये नीचे से गलने लगेगी katori, तो खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो जब भी आप इसे बनाएं तो तुरंत खाएं। क्रिस्पी क्रिस्पी करारी katori chaat, बस मज़ा ही आ जाएगा। और मेहमानों को भी जब खिलाएंगे ना आप इसे, तो बस उनके मुंह में तो देखते ही पानी आ जाएगा। तो वैसे इसे देख के आपके मुंह में भी पानी आ गया होगा। तो क्यों ना इसे झटपट से तैयार करें, बस खोलें और बनाएं। होली आ रही है और होली पर इस चाट को ज़रूर बनाएं, सबको बहुत पसंद आएगी। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और पसंद आए तो video को लाइक ज़रूर करें और सबस्क्राइब करना ना भूलें।